राधे राधे मैं आचारे हिमाई शोपन लेकर उपस्तित हूँ प्राया की भाद ही Capital TV के कारिक्रम काल चक्र में आपका दैनिक रासी पन जहां आप मुझसे मिलते हैं, समझते हैं और जानते हैं क्या अपनी दैनिक दिशर्या के बारे में और किस प्रकार से आपका दिन घटित होगा, क्या घटना चक्र होगा आज के दिन आपकी राशी के, राशी के जात कूंका ये सब कुछ आपको जानने को मिलता है हमारे एक कारिक्रम में और साथ ही उस दिन से जुड़ा हुआ कोई विसेश ग्रह योग या कोई जैनती, कोई तेहवार, जो भी है आपको यहां जानने के लिए जरूर मिल जाता है और हम इसी उद्देश के साथ इस कारिक्रम को एक रात पहले लेकर आते हैं ताकि अगले दिन क्या है वो आपको पता हो, आपको उसकी जानकारी हो तो आईए आरम करते हैं प्रत दिन की भात ही, 31 जनवरी है और सन 2030, दिन है मंगलवार का माग माह के सुकल पक्ष की दसमीती थी है जो कि 2 बच कर 15 मिनट मध्यान काल तक रहेगी और रोहिनी इनक्षतर जो कि 2 बच कर 37 मिनट रातरी काल तक रहने वाला है अब बात कर लेते हैं आज के दिन में खास क्या है क्यों है आज का दिन का खास तो आज के दिन है रवी योग और साथ ही है सिध्ध योग इन दो योगों के कारण आज का दिन बहुत मैंने रखता और इसके अतरिक्त क्या है कारण आज के दिन शनी देव पश्चिम दिसा में अस्थ हो जाएंगे अर्थात भगवान सूर्य इनके इतना नजदीक आ जाएंगे कि अस्थ हो जाएंगे आपको प्रक्रिया समझनी होगी है कि भगवान सूर्य सनी के नजदीक आएंगे ये नासा ने बताना स्टार्ट किया या इसरों ने बताना स्टार्ट किया लेकिन हमारे इहां इस बात की जानकारी कई सो सालों पहले से है कई हजार सालों से पहले से है कॉस्मोलाजी को समझते है यही सानातन धर्म की खुबसूरती है लोग कहते हैं यह सब कुछ नहीं होता तो आपको समझना होगा अगर नहीं होता है तो इतनी सटीक जानकारी ग्रह चक्र की हमें कैसे होती है आईए आरम करते हैं प्राया की भात ही आपके रासी फल से मेस रासी से मेस रासी के जो जातक है आज के दिन उनकी रासी के जो जातक है उन्हें कही न कही धन से जुड़े हुए कार्यों में थोड़ी समस्या आने वाली है अगर किसी को उधार देंगे या कही शेयर मार्केट इत्याद में पैसा लगाएंगे तो उन्हें नुकसान का सामना करना अपन सकता है चीजें मुझे उनके पक्ष में तो रहती हुई नहीं दिखाई दे रही है थोड़ी सी समस्या है उसे सुल्जाने का प्रयाज करें और धन से जुड़ा हुआ कोई विकार किसी अपने या किसी हितैसी विक्ति की सलह के साथ ही करें आगे वड़ते हैं प्रशब रासी के बारे में बात करते हैं तो भगवान चैंद्रमा आज के दिन आपकी रासी में विच्रण कर रहे हैं और अपने रक्षत्र में है तो निश्चित ही आज के दिन अगर किसी रासी के लिए बहुत अच्छा समय है तो वो है व्रसब रासी आपकी राशी के जातक आज के दिन जो प्राप्त करना चाहते हैं पर्याप्त को प्राप्त मत कहिए परिश्रम कर लीजिए आज के दिन का परिश्रम आपको कई गुणा लाव दे कर जाएगा व्यापार रोजगार ठीक चलेगा जीवन में कोई ऐसा कार जो आप बड़े तौर पार आरंब करना चाहते हैं तो आज के दिन आपको आरंब कर लेना चाहिए मिठन और राशी के जो जातक हैं आज के दिन कहीं न कहीं खर्च से जुड़ी हुई समस्याएं उनकी राशी के जातकों के सामने उत्पर्ण होने वाली हैं। धन का उस प्रकार से प्रियोग करिये कि आपको जीवन में आगे सूचना न पड़े। धन अनरगल रूप से आप खर्च मत करिये क्योंकि यह चीज आपको आने वाले समय में अत्यधिक कष्ट देने वाली है। मुझे ऐसा प्रतीत हो रहा है आज के जिन। बात करते हैं करकराशी के जातकों के बारे में। करकराशी के जातक हैं आज के दिन परिवार के साथ अच्छा समय वितित होगा। परिवारिक जन कहीं न कहीं आज के दिन आपके लिए बहुत अच्छे विचार रखने वाले हैं और आपका सहीयोग करने वाले हैं। अपनों का सहयोग आज के दिन मुझे आपको प्राप्त होता हुआ दिखाई दे रहा है और मन में प्रसन्नता के भी प्राप्ती होगी व्यापार रोजगार आपका सामान ने रहेगा व्यापार रोजगार में अत्ते धिकलाप नहीं होगा परंतु सामान ने तह आपका व्या अबसर दिखाई देते हैं आपके जीवन में व्यापारिक या रोजगार तोर पर आगे बढ़ने के तो ऐसे अवसरों को खोना नहीं चाहिए जाहिए अपने व्यापार रोजगार में आज के दिन अत्तिक परिश्रम करिए निशित ही सवलता आपको ही मिलेगी हाँ जीवन मे थोड़े से उतार चड़ाओ जरूर आज के दिन आपके परिवारिक जीवन में मुझे आते हुए दिखाई दे रहें तो उनका सामना करिए आगे बढ़ते हैं बात कर लेते हैं कन्या राशी के बारे में और skin disease ये एक दूसरी बड़ी समस्या होती है आपकी राशी के जात्मों के लिए तो इन दोनों से ही बचने के लिए आपको करना यही भगवान नारायन का पूजल यही आपको इन दोनों समस्याओं से बाहर निकालेगा लेकिन वर्तमान दिन में लोगों से बचने के लिए आपको अपनी दैनी की दिन चर्यापन नियंतर रखना चाहिए व्यापारोजगार सामान न होगा बात करते हैं अगली राशी तुला के बारे में तो थोड़ा सा आप साओधान रहें अपनों को या अपने से छोटों को वहान इत्यादी न चलाने दें अगर आप साथ में हैं तो आप स्वयम कुशिस करें कि आप चलाएं अपने छोटों किसी बड़े को अगर आप दे सकते हैं तो देतें क्योंकि मुझे आपके लिए चीजें आज के दिन थोड़ी सी बहतर नहीं दिखाई दे रहेंगे अगली राशी व्रस्चिक के बारे में बात कर लेते हैं आपकी राशी के जातक आज के दिन सुख सागर में डूबने वाले हैं आपका परिवारिक जीवन बहत अच्छा रहेगा लोग आपके प्रति उदार भाव रखेंगे और साथ ही प्रेम से जुड़ा हुआ आपका कोई कारे है तो वो पूरा हो सकता है विसेश कर आपका जीवन साथी एगर आपसे रूठा हुआ है तो जाइए अपने जीवन साथी से बात करिए और समस्या को सुलजाईए क्योंकि आज के दिन मुझे वो समस्या सुलजती हुई दिखाई दे रही है बस आपकी एक पहल क्या वशकता है गापार रोजगार आपका ठीक चलेगा अगली राशी धनु के बारे में बात करते है धनु राशी के जातक सारीरी के समस्या से आज के दिन निजात पाते हुए दिखाई दे रहे है ये बड़ी समस्या है जीवन में जिससे आज के दिन उन्हें राहत मिल सकती है एक अच्छा मैं अगर कहूं तो गलत नहीं होगा एक अच्छा चिकित्सक आपकी राशी के जातक आज के दिन पास अकने है और चिकित्सा आपकी समस्या का समधान देने वाली है तो निश्यत ही आपको प्रयास करना चाहिए अपनी समस्या को सुल जाने का अगली राशी की ओर बढ़ते हैं बात करते हैं मकर राशी के बारे में मकर राशी के जो जातक है आज के दिन सारीरिक परिस्तियों को लेकर आपको थोड़ी सी चिंताएं जरूर करनी चाहिए क्योंकि मुझे आपकी परिस्ति आज के दिन बिगणती हुई दिखाई दे रही है आप अत्रिक तसावधान रहें और व्यापार रोजगार में थोड़ा सा मन लगाएं मन के डर के कारण, थोड़ा सा इस्थिर करिए अपने आपको और अपने इस मन के डर से बाहर निकलिए, क्योंकि चीजें आने वाले समय में आपके लिए ठीक होने वाली है। व्यापार रोजगार आपका सामान से थोड़ा सा कमजोर रहेगा। परिवारिक जीवन ठीक चलने वाला है। अंतिम राशी मीन के बारे में बात कर लेते हैं। मीन राशी के जो जातक हैं, आज के दिन आपकी सामाजिक प्रष्ट भूमी कहीं न कहीं मुझे सुधरती हुई दिखाई दे रहे है। जिसका आपको काफी समय में काफी नुक्सान हुआ होगा आज के दिन आप पाएंगे कि आपकी उस प्रश्ट भूम में सुधार होगा लोग आपके लिए उदार भाव या प्रसन्नता का भाव या मितर दा का भाव रखते हुए आपके पास आएंगे लोगों से मिलिए परंतु सावधानी रखिए कि वो लोग आपका अन्हेत दुबारा ना कर पाए प्यापार रोजगार आपका सावान में चलेगा ये था आपका आज का राशी फल आईए अब समझ लेते हैं आज के दिन का महाँ उपाई क्या है तो आज के दिन मैंने जैसा कि आपसे पहले ही कारवी योग है शिद्धी योग है और भगवान सनी देव का पश्चिम दिसा में अस्त भी है तो करना क्या चाहिए ऐसे में करना यहीं चाहिए क्योंकि मंगल और सनी परस पर विपरीत ग्रहे हैं मंगलवार के दिन सनी कास्त थोड़ा सा चिंता का कारण भी है इसके कहीं न कहीं जो दूसरे संदर्म में मैं देख पा रहा हूँ प्राकृतिक घटनाओं के घटने का एक दौर होगा यह आज के दिन से यह बीते कई दिनों से जो मैं पहले भी कह रहा हूँ पंदरा तारिक से लेके 19 तारिक का यह जो समय होगा यह प्राकृतिक घटनाओं से आरम करके अब आने वाले दिन में घटित होंगी विशेस कर 15 फरवरी से लेके 15 मार्च के बीच तो आज के दिन विशेस उपाय में आपको करना यही है भगवान भुले नाथ के सन्मुक जाकर के 11 वेल पत्र समर्पित कर देने वो भी सहद लगा कर और अपने मन की करुना और कष्ट को भगवान भुले नाथ को निवेदित कर देना है आपका कल्यान होगा अगर आप हमसे जुलना चाहते हैं अपने दैनिक रासीफल को समझना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और हमारे वीडियो को लाइक जैस्री रादे जैस्री श्याम